स्वागत है प्रिय विद्यार्थियों आप सभी का हमारे इस YouTube channel Star Study Centre में। तो जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं, कक्षा दसवीं की हाई स्कूल यूपी बोर्ड 2021 की परीक्षा जो है वो आने वाली है और परीक्षा की दृष्टि से हिंदी पाठ्य पुस्तक में संकलित महादेवी वर्मा जी का जो अध्याय है, कविता है, वो अति महत्वपूर्ण है। उनका जीवन परिचय भी परीक्षा में पूछा जा सकता है। तो उसी क्रम में इस वीडियो में आपको हम बताएंगे महादेवी वर्मा जी के जीवन परिचय, साहित्यिक परिचय एवं उनकी प्रमुख कृतियां, उन्होंने क्या-क्या लिखा, उनकी लेखनी से क्या-क्या हुआ निकला, इसके बारे में आप लोग देखेंगे। तो चलिए बिना देरी किए यह वीडियो शुरू कर देते हैं। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं स्क्रीन पर महादेवी वर्मा जी का जीवन परिचय। तो सबसे पहले हम लोग जीवन परिचय देखेंगे। तो देखिए, आधुनिक युग की मीरा, महादेवी वर्मा जी को लोग क्या कहते थे उस समय, आधुनिक, इस समय भी कहते हैं बल्कि आधुनिक युग की मीरा के नाम से विख्याता श्रीमती महादेवी वर्मा का जन्म सन 1907 ईस्वी को उत्तर प्रदेश के प्रसिद्ध नगर फर्रुखाबाद में हुआ था। इनके पिता श्री गोविंद सहाय वर्मा इंदौर के एक कॉलेज में अध्यापक थे। क्या थे? अध्यापक थे। तथा माता हेमरानी देवी सरल हृदया एवं धर्मपरायणा महिला थीं। यह श्री कृष्ण में अटूट श्रद्धा रखती थी। कौन? महादेवी वर्मा जी। इनके नाना भी ब्रज भाषा में कविता करते थे। किस भाषा में? ब्रज भाषा में कविता करते थे। नाना एवं माता के इन गुणों का महादेवी जी पर भी प्रभाव पड़ा। इन्होंने मैट्रिक से लेकर के, कहाँ से लेकर के? मैट्रिक से लेकर के एमए की परीक्षाएं प्रथम श्रेणी में उत्तीर्ण की। उसके बाद देखिए, उत्तीर्ण की। बहुत समय तक यह प्रयाग महिला विद्यापीठ, कौन से विद्यापीठ में? प्रयाग महिला विद्यापीठ में प्रधानाचार्य यानी प्रिंसिपल का एक पद होता है, उस पोस्ट पर ये कार्यरत रहीं। महादेवी वर्मा जी का 80 वर्ष की अवस्था में 11 सितंबर, ये देखिए जो मैं पॉइंट आउट कर रहा हूँ ये आपकी परीक्षा के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। अगर आप सन याद कर लेते हैं, जन्म सन याद कर लेते हैं, मृत्यु सन याद कर लेते हैं और कोई एक कृति याद कर लेते हैं तो आपकी परीक्षा में 3 नंबर का जीवन परिचय पूछा जाता है। तो ये 3 बातें अगर आप लिखते हैं तो आपको 3 नंबर जरूर मिलेगा और बाकी तो आपको लिखना ही है। तो महादेवी वर्मा जी का 80 वर्ष की अवस्था में 11 सितंबर सन उन्नीस सौ सत्तासी ईस्वी को स्वर्गवास हो गया। अब आइए देखते हैं इनकी साहित्यिक परिचय के विषय में। महादेवी वर्मा ने मैट्रिक उत्तीर्ण करने के पश्चात ही काव्य रचना प्रारंभ कर दी थी। इनकी रचनाएं सर्वप्रथम चांद नामक पत्रिका, किस पत्रिका में? ये चांद नामक एक पत्रिका उस समय प्रकाशित होती थी, उसमें महादेवी वर्मा जी की रचनाएं सबसे पहले प्रकाशित हुईं। तत्पश्चात इन्हें एक प्रतिष्ठित कवयित्री के रूप में प्रसिद्धि प्राप्त हुई। इनकी काव्यात्मक प्रतिभा के लिए इन्हें सेक्सरिया पुरस्कार एवं मंगला प्रसाद पारितोषिक से सम्मानित किया गया। ये दो पुरस्कार इन्होंने कैसे प्राप्त किया? अपनी काव्यात्मक प्रतिभा के लिए इन्हें प्राप्त किया गया था, दिया गया था।
इसके पश्चात भारत सरकार ने इन्हें इंडियन गवर्नमेंट के द्वारा इन्हें पद्म भूषण की उपाधि से भी सम्मानित किया गया। सन उन्नीस सौ तिरासी ईस्वी में इन्हें ज्ञानपीठ पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया। किस पुरस्कार से? ज्ञानपीठ पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया। और इसी वर्ष इन्हें उत्तर प्रदेश सरकार की ओर से भारत भारती पुरस्कार प्रदान किया गया। कौन सा पुरस्कार? भारत भारती पुरस्कार प्रदान किया गया। एक कवयित्री के रूप में महादेवी वर्मा एक विलक्षण प्रतिभा की स्वामिनी थी। उनके काव्य की विरह वेदना अपने भावनात्मक जनता के लिए अद्वितीय समझी जाती थी। प्रसिद्ध समालोचकों ने इन्हें आधुनिक युग की मीरा, किस युग की मीरा? आधुनिक युग की मीरा के नाम से संबोधित किया गया है। प्रिय विद्यार्थियों, अब अगर आप कक्षा दसवीं में हैं तो आपको सिर्फ जीवन परिचय और कोई एक कृति का नाम लिख देना है। और यदि आप कक्षा बारह के विद्यार्थी हैं तो कक्षा बारह में जीवन परिचय के साथ साथ साहित्यिक परिचय भी पूछा जाता है। जीवन परिचय के साथ साथ साहित्यिक परिचय भी पूछा जाता है। तो इसलिए इसका, इस बात का आप ध्यान रखें कि आपको साहित्यिक परिचय भी लिखना है। तो ये साहित्यिक परिचय हुआ। इसके बाद देखिए प्रमुख कृतियाँ, जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट कृतियाँ हैं महादेवी वर्मा जी की, वो इस प्रकार से हैं। प्रमुख कृतियाँ आपने देख ही लिया होगा स्क्रीन पर। रश्मि, ये महादेवी वर्मा जी का एक इम्पॉर्टेंट महत्वपूर्ण कृति है। उसके बाद सांध्य गीत, दीप शिखा, अतीत के चलचित्र, स्मृति की रेखाएं, श्रृंखला की कड़ियाँ, यामा, संधिनी। उसके पश्चात देखें आधुनिक कवि और निहार है। इन्होंने एक मेरा परिवार नाम से निबंध की पुस्तक की रचना की थी। कौन सा रच-, पुस्तक था? मेरा परिवार एक पुस्तक की रचना की थी जिसमें एक रचना थी गिल्लू। ये जो है बड़ा ही मार्मिक कहानी है, इसके बारे में आप लोग ज़रूर पढ़ें। ये रेखाचित्र के नाम से भी, इसे रेखाचित्र वस्तुता ही कहते हैं। तो आज के इस वीडियो में आपने महादेवी वर्मा जी के जीवन परिचय, साहित्यिक परिचय एवं कृतियों के बारे में जानकारी हासिल की। अगली वीडियो में आपको हम जैसा कि संधि की कड़ी चल रही है तो संधि यण संधि का अध्ययन करवाएंगे। इसके पहले भी मैंने कई सारे लेखकों के एवं कवियों के जीवन परिचय, साहित्यिक परिचय के बारे में बताया है। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है, कुछ समय बाद आप आई बटन में भी प्राप्त कर सकते हैं। और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर दें, जिससे आने वाली बोर्ड परीक्षा 2021 की सबसे महत्वपूर्ण वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। जय हिंद।